है हेगल कि अप कर लो है कि हलो फ्रेंड़ दॉड्ड्स न्स learnt मैं यूट्यूब चैनलव मैं की भित्पॉंदेशेट हमारे यूट्यूब चैनल फिजिक्स भी भाउंद्थित पहर स्वागत है तो में कने आप का वीडियो नंबर हम लेकर आये हैं 3 और जिसमें हम बात करेंगे स्फेरिकल कंड़क्टर और कंबिनेशन आफ कपिसिटर्स की तो जो भी फ्रेंड्स हमारे चैनल पर नए हैं वे हमारे चैनल को सबस्क्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कर दें और जो भी पूराने करेंगे हम तो पहले बात करते हैं स्फेरिकल कंड़क्टर की कि अ कि इस फेरिकल कपिसिटर क्या होता है तो और इस पहले फिंस इस चैप्टर के दो वीडियो में आल रेडि जा चुका हूं यदि आपको आवे सकता है उन वीडियों को देखने की तो लिंक डिसक्रप्शन म क्या होता है इसमें धातु के दो संकेंद्री खोखले गोले होते हैं जो एक दूसरे को कहीं पर भी इस परस नहीं करते हैं धातु के दो संकेंद्री खोखले गोले होते हैं और भीतरी गोले से एक धातु की छण जुड़ी होती है जिसे हम उसको आवेसित करते हैं जब उसक से इस प्रकार से इसमें धात के दो संकेंद्रीय गोले होते हैं जिनके केंद्र एक ही होते हें दो संकेंद्रिय गोले हैं इसको मान लिया हम ए और इसको उन्हें मान लिया बी इसमें धात के दो संकेंद्रिय गोले होते हैं और भीतरी गोले से एक धात की छड़ जुड़ी होती है इस प्रकास से धात की छड़ जुड़ी होती है जो बाहरी गोले को कहीं पर भी सपर्स नहीं करती है ठीक है और इस छड़ के माद्धिम से जब हम भीतरी गोले को चार्ज करते हैं मालो इसको प्लस क्यू आवेस देते हैं इसको जब हम चार्जिंग करते हैं इसको जब हम फिर प्लस क्यू आवेस देते हैं तो प्लस क्यू आवेस इसके सर्फेस पे एक समान रूप से वितरीत हो जाता है इस प्रकास से प्लस QAVS इसके एक समान रूप से इसकी सतह पर बितरित हो जाता है और इस प्लस QAVS के एकारण प्रेरन के एकारण इस बाहरी गोले B पर माइनस QAVS उत्पन हो जाता है प्लस Q और इस बाहरी गोले को हम प्रथवी से जोड़ देते है कि इसकी क्या कर देते हैं कि इसकी एंफेंट्स अरथिंग कर देते हैं तो यह है स्फेरिकल कपीसिटर गोली ये शंधार इसमें क्या करते-समें संकेंद्री धातु के दो खोकले गोले लेते हैं और इस भीतरी गोले से धातु की छणा को हम जोड़ देते हैं जिसके द्वारा हम इसको आवेसित करते हैं इसको जब हम प्लस क्यों आवेस देते हैं तो प्रेंड के करने से यह बाहिरी गोला है इस पर माइनस क्यों आवेस आ माल लेंगे यह जो कर्प्टल ए का गोला है इसकी रेडियस को हम माल लेंगे इसमाल ए और जो यह गोला है इसकी रेडियस को हम माल लेंगे इसमाल बी यह कर्प्टल ए भीतरी गोले की रेडियस को हमने माना है इसमाल ए और बाहरी गोले की रेडियस को हमने माना है इसमाल बी ठीक है इसमाल और हम माल लेते हैं इसमाल यह जो भीतरी गोले के कारण विभोक V1 और बाहरी गोले के कारण विभोको V2 मानते हैं तो गोले ए पर नेट विभोक कितना हो जाएगा V1 प्लेस V2 गोले ए पर नेट विभोक कितना हो जाएगा V1 प्लेस V2 तो इस V1 का मान निकालते हैं गोले ए के कारण विभोक कितना हो जाएगा V1 गोले ए के कारण विभोक कितना हो जाएगा सुत्र गलाते हैं वन अपान फोर पाई अपसाइलन नाट इंटू इस पर आवेस की मात्रा है प्लेस क्यू तो यहां पर लिख देंगे प्लेस क्यू अपान इसकी रेडियस कितनी है इसमाल ए ठीक है गोले बी पर गोले बी के कारण विभोक कितना हो जाएगा उपन अपान फोर पाई अपसाइलन नाट इंटू माइनस क्यू अपान इस पर आवेस की मात्रा कितनी है माइनस क्यू और इसकी रेडियस कितनी है बी तो माइनस क्यू अपान बी नेट विभो कितना हो जाएगा गोले ए पर नेट विभो वी बराबर वी बन प्लेस वी टू ठीक है वी बन का मान होते हैं वन अपान फॉर पाई अपसाइलन नाट इंटू क्यू अपान ए प्लस यह कितना है वन अपान फॉर पाई अपसाइलन नाट माइनस क्यू अपान बी ठीक है इसका हमने अमान रखा तो यह प्लस माइनस यहां पे माइनस आ जाएगा बराबर और इसमें से common कितना मिल लहा है 1 upon 4, 5, epsilon, not और Q और Q इसमें से common मिल लहा है यानि Q upon 4, 5, epsilon, not इसमें से common मिल लहा है तो इसके अंदर कितना बचेगा 1 upon A अब प्लस माइनस माइनस हो जाएगा 1 upon B ओके बराबर Q upon 4, 5, epsilon, not LCM इसका हो गया A, B A से A कट जाएगा तो उपर आएगा B और B से B कट जाएगा तो उपर आएगा A ये इसका आगया नेट विभाव गोले A पर उत्पन नेट विभाव V is equal to Q upon 4, 5, epsilon, not B minus A upon A, B ठीक है अब देम विभावांतर की बात करें गोले A पर विभाव है इतना और गोले B का विभाव कितना है गोला वी है ये प्रथवी से जुड़ा हुआ देखिए इसकी अर्थिन है ये गोला B प्रथवी से जुड़ा है इसका और इसका विभाव कितना होगा सुनने होगा तो इसका विभाव सुनने होगा तो हमरे विभावांतर कितना आ जाएगा विभावांतर कितना आ जाएगा V इसका विभाव है V माइनस गोले B का विभाव है जीरो बराबर वी इतना ही आज आजाएगा कितना जाएगा वन अपन पूर पाइ अपसाइलन नाट बी माइनस अपन अपन तो जैब ठीक है इसका विभव है भी गोले एक विभव है भी और बो providing कितना है सून तो इसमें से सून को भठाएंगे तो उतना हिया जागा जी वी माइनस जीरो इस इकुल टू वी इतना आ गया अब धारिता की परिभांसा से है कि धारिता की परिभांसा से धारिता की परिभांसा से धारिता कितनी होती सी जी इकुल टू क्यू अपान वी यहीं तो होती है तो यह इस वी का मान यह जो वी हमारा है इस वी का मान यहाँ पर रख देते हैं एर कि इ से एकुल टू क्यू अपान वी जगापे रख देते हैं यह तो पर क्यू ए क्यू अपान फॉर पैपसाइलन नाट फॉरं पाई अपशाइलन नाट पा टिए अपैन ऊप ए बी तो इस क्यू से एक कुल जाएगा इस क्यू से एक यू इक्क liberti गा 4Pi Epsilon नाट इंटू AB उपर जाएगा यह टर्म उपर चला जाएगा तो C is equal to 4Pi Epsilon नाट AB upon B minus A AB upon B minus A यह स्फेरिकल कपिसिटर्स की कपिसिटर्स है C is equal to 4Pi Epsilon नाट AB upon B minus A यह गोलिये संधारित्र की धारिता क्या फिर्ट्स गोलिये संधारित्र की धारिता है यदि इस इस गोले और गोले ए और बी के बीच जो इस्थान है इसमें कोई परमाद्ध्यम ऐसा हो जिसका परावब्य दुतांक हो कोई परावब्य दुतांक हो तो यहां पर क्या लग जाएगा तो इसका फार्मला हो जाएगा C is equal to 4Pi Epsilon नाट के और AB upon B minus A यह जो इस फेरिकल है इन गोलों के बीच कोई परावब्य दुतांक हो इनके बीच कोई परावब्य दुतांक हो तो क्या हो जाएगा फॉर परावब्य नाट इंटू के AB upon B minus A कि अब कुईस्चन आता है गोली यह संधारित की धारिता बढ़ाने के लिए हमें क्या करना होगा गोली संधारित की यह दे हमें धारिता बढ़ानी है तो हमें क्या करना चाहिए तो जो धारिता का सुत्र आया है यह किनकिन बतों पर फेंट संधारित की धारिता तो यह जो धारिता है यह किन-किन बातों पर निर्भर कर रही है पहला point C with क्रमान उपाती है B-A जितना B-A का आमान कम होगा धारिता हमारी उतनी ही अधिक होगी क्या होगा B-A का जितना आमान हम कम रखेंगे धारिता उतनी ही अधिक होगी नमबर दो सी प्रपोजनल है ए बी के है ए और बी के मान अर्थात इनकी जो तरिजाएं हैं जितना अधिक होंगी धारिता उतनी ही ज़्यादा होगी क्योंकि उपर मल्टिप्लाई हो रहा है और नीचे इनमें से घट रही है धारिता हैं तो तो जितनी ए और बी के मान जितने अधिक होंगे जितनी ज़्यादा होंगी अधिक होंगी धारिता उतनी ही अधिक होगी और नमबर तीन धारिता पढ़ाने के लिए सी प्रपोजनल है प्राबैदुतांग कपर यानि इन इन गोलों के बीच ऐसा माद्ध्यम होना चाहिए जिसका परावैदुतांग काफ़ी अधिक हो सिर हो जिसका परावैदुतांग काफ़ी अधिक हो तो इन तीन 時 कारणों से हम गोली संधारित की धारिता को बढ़ा सकते हैं तो ये तो बात हुई spherical capacitor की spherical capacitor की गोली संधारित यह है गोली संधारित की धारिता और यह तीन पॉइंट से हम इसकी धारिता को बढ़ा सकते हैं किलियर हुआ अब फिर्स बात करते हैं कॉम्बीनेशन आप कापिसिटर्स संधारित्रों का संयोजन संधारित्रों का संयोजन तो कॉम्बीनेशन आप कापिसिटर्स क्या है इनी संधारित्रों को जब हमें धारिता के मान में परिवरतन करना होता है उसे घटाना या बढ़ाना होता है परिवरतन करना होता है तो हम दोया दोसे दिख संधारित्रों को आपस में जोड देते हैं इसे हम combination of capacitors कहते हैं जोडतों सचाभए किया करते हैं जोडतों संधारित्वों को जोड़ने की दो बिधियां है सीरीज combination of capacitors और parallel combination of capacitors नगो 뭉न सíरीज combination of capacitors तो पहले हम बात करते हैं series combination क्या होता है series combination सिरीज कामबीनेशन तो सिरीज कामबीनेशन में फ्यंडस क्या होता है इसमें एक संधारित की पहली प्लेट को विद्धुस दूसरी उस संधायत की दूसरी प्लेट को दूसरे संधायत की पहली प्लेट से तथा उसकी दूसरी प्लेट को तीसरे संधायत की पहली प्लेट से इस प्रकार जोड़ते जोड़ते अंतिम प्लेट को हम प्रतिवी से जोड़ देते हैं माल लो इस प्रकार से हमारे पास तीन संधारित्र है ये फर्ष्ट संधारित्र है ये सिकेंड कापिसिटर है ये थर्ड कापिसिटर है ठीक है ये हमारे पास C1, C2, C3 धारिता के तीन कापिसिटर हैं और इस C1 संधारित्र की पहली प्रेट को हमने विद्दू स्रोत से जोड़ दिया किसे जोड़ दिया विद्दू स्रोत से इस प्रकार से इसको हमने प्लस क्यूँ आवेस दिया इसको जब हमने प्लस क्यूँ आवेस दिया तो यह प्लस क्यूँ आवेस इसकी प्लेट पर आजाएगा इसकी प्लेट पर प्लस क्यूँ आवेस आगया प्रेरन के एकारन इसकी सम्मुख प्लेट पर निगेट्टिव चार्ज माइनस क्यूँ आजाएगा ठीक है इसकी पहली प्लेट को जो हमने प्लस क्यूँ आवेस दिया तो प्रेरन के एकारन इसकी दूसरी प्लेट पर कितना आजाएगा माइनस क्यूँ आवेस आजाएगा और इस प्लेट को पहले संधारित की दूसरी प्लेट को दूसरे संधारितर की पहली प्लेट से जोड़ देते हैं ठीक है दूसरी प्लेट को दूसरे संधारितर की पहली प्लेट से जोड़ देते हैं और इस आवेस का जो धनातमक भाग है इसको हमने जोड़ा है तो माइनस यहां पे आ जाएगा और यहां का जो पाजटिव चार्ज है वो आगे बढ़े और इस प्लेट पर पर पाजटिव चार्ज आ जाएगा और प्रेरण के अकारण इसकी सम्मुख प्लेट पर निगेटिव चार्ज आ जाएगा किलियर हो रहा है इस यहां का फिर फिर यह दूसरी संधारित की दूसरी प्लेट को तीसरे संधारित की हम पहली प्लेट से जोड़ देंगे इस प्रकार से और यहां का जो पॉजिटिव चार्ज है वो आगे बढ़ेगा जा जाएगा और जो अन्तिम प्लेट की सबसे आखिरी संधारित रहे शब 340 вас अनधारित की आखिरी प्लेट को हम प्रत्रवी से जोड़ देते हैं इसके का कर देते हैं कि अरथिंग कर देते हैं इसकी हमने कि आ खश्रीच प्रकार से होता है सीरीज कामबीनेशन ठीक है इसकी पहली प्रेट को जब प्रस्क्यू आवेस देते हैं तो प्रतेक संधारित की संधारित की पहली प्रेट पर सभी संधारित की पहली प्रेट पर प्लस्क्यू आवेस पर सपर प्रस्क्यू आवेस आगया और दूसरी वाली पर माइनस क्यू आ कितना आविश आगया माइनस क्यू आविस उत्पन हो जाता है ठीक है समान आविस प्लस क्यू है और हमने माना इनकी प्लेटों के बीच विभव क्रमसह वीवन इसके बीच विभव वीटू और इसके बीच विभव V3 है खिक है V1, V2, V3 है तो यदे हम कुल विभो की बात करें Total Potential कुल विभो V बराबर V1, V2, V3 यह तो हो जाएगा कुल विभो V is equal to V1 V2 plus V3 V1 बराबर क्या हो जाएगा V1 कितना हो जाएगा Q, क्योंकि आवेस समान है प्रत्यक संधाहित पर आवेस की मात्र क्या है समान है Q अपान पहले संधाहित के लिए C1 V1 क्या अवमान हो जाएगा Q अपान C1 धारिता से, क्योंकि धारिता C is equal to Q अपान V होती है अच्छा V2 कितना हो जाएगा V2 हमारा हो जाएगा Q अपान C2 और V3 कितना हो जाएगा इस की प्लेटों के बीच विभव V3 कितना हो जाएगा Q अपान C3 ठीक है यह मान यहाँ पर हम रखते हैं तो V is equal to Q अपान C1 प्लस Q अपान C2 प्लस Q अपान C3 फ्लों फ्रेंस ठीक है इन मानों को हमने यहाँ पर पूट कर दिया यदि पूरे समायोजन की धारिता C हम माने कि हमाने पूरे समायोजन की धारिता को C माने तो V is equal to Q अपान C हम लिख सकते हैं तो यहाँ पर हम लिख दिया Q अपान C is equal to Q अपान C1 प्लस Q अपान C2 प्लस Q अपान C3 यहाँ से Q हट जाएगा इधा से Q हम कामन लेते हैं और यहाँ प्लस Q अपान C is equal to यहाँ से दिम क्यों कामन लेते हैं तो वन अपान C1 प्लस अपान C2 प्लस अपान C3 और इस Q से यह क्यों कट जाएगा तो शीरीज कांबीनेशन की तुल्य धारिता वन अपान C is equal to वन अपान C1 प्लस अपान C2 प्लस अपान C3 यह होई तुल्य धारिता तो से रणी करम में जुड़े संधारितों की तुल्य धारिता वन अपान C बराबर वन अपान C1 प्लस अपान C2 प्लस अपान C3 होती है इसी प्रकायदी यन संधारित तो जुड़े हों इस सिरीज कामबिनेशन में वर संधायत युड़े हो तो उनकी धारिता कितनी हो जाए वन अपान सी बराबर वन अपाँ सी वन सिवन अपान सी टू प्लस बढ़न अपान सी धृस्व डाढट आटेंस वन प्लस उनपान सीएण यही तो चाहें जितने संधारित जुड़े हों में इस प्रकाल से उनकी धारिता को निकाल लेंगे तो इस पस्ट है कि स्रेणी क्रम में जुड़े संधारित की तुल्य धारिता का जो व्यूतक्रम है उन संधारित्रों की अलग अलग धारिताओं के व्यूत्क्रमों के योग के बराबर होता है। सेरीज में जुड़े सबसे कम धारिता वाले संधारित्र की धारिता से कम होता है। सेरीज में जुड़े हैं तो जो उनकी तुल्य धारिता आएगी वो तीन माइक्रो फैरेड वाले संधारित्र की धारिता से भी कम आएगी। समझ रहे हैं तीन माइक्रो फैरेड वाली संधारित्र की धारिता है उससे भी कम आएगी। इसमें हम लगाएंगे तुल्य धारिता दिनिकालना है तो बन अपांसी बराबर क्या हो जाएगा वन अपांसी वन की जगह पे 50 प्रस वन पांसी टू की जगह पे 30 माइक्रो फैर्ड और वन पांसी ठीक है। ठीक है, तो 1 upon C बराबर, इसका LCM कितना आएगा, कितना आएगा, 150, 50 से इसको डिवाइड किया, तो 3, 5, 50, तो 1 upon C बराबर, 58, upon 150, 150, तो 1 upon C बराबर, 58 upon 150, तो C कामान कितना हो गया, 150 upon 58, काट दीजे, 224, 29, 18, 27, 14, 25, 10, 29 से 75 को भाग करो, 22, 29, 18 के रिया है, 224, 5, कितनी बाल लगेगा, 5, पाइफ, लगभग, सम्टिंग 2.5, तो इसकी तुल अधारिता 2.5 के सम्थिंग आ रही है, C is equal to 2.5 माइक्रोफेर, तो देख रहे हैं, जो तुल अधारिता का मान है, वो 3 माइक्रोफेरेड, सबसे कम संधारित की धारिता वाला संधारित कौन था, 3 माइक्रोफेरेड था, उसकी धारिता से कम ही आ रही, देख रहे हैं, 2.5 माइक्रोफेरेड के करीब है, सबसे कम संधारिता वाला संधारित रोगा उसी की भी धारिता से कम होती है सी जुकल टू कितना आगे 2.5 ठीक है यह तो यह है तो यह संधारित की तुल्य धारिता कितनी होती है अब बात करते हैं पैरलेल कॉंबीनेशन नमबर तो पे है पैरलेल कॉंबीनेशन समांतर करम संधारिता क्या होता है पैरलेल कॉंबीनेशन पैरलेल कॉंबीनेशन क्या होता है कभी कभी प्रियोगात्मक कारिकरने के लिए जो हमारे पास एक संधारित है प्रियोगात्मक कारिकरने के लिए एक संधारित की धारिता काफी कम पड़ जाती है कितिनी होती काफी कम होती तो हमें उच्छ धारिता को प्रात करने के लिए कई सारे संधारित्रों को समानतर क्रम में जोड़ना होता है धारिता के मानकों में बढ़ाने के लिए संधारित्रों को समानतर क्रम में जोड़ते हैं किस करन में समानतर करन में तो मान लो समानतर करम में कैसे जोडते हैं हमारे पास 3 असंधारित जनकी धारित आthen old है कुछ इस प्रकास से उनको हम जोड़ते हैं कि यह पहला संधारित्र कि यह दूसरा संधारित्र और यह कि तीसरा संधारित्र है ठीक इस प्रकार से यह टर्मिनल है एक्स और यह टर्मिनल है वाई इसकी धारिता है सीवन इसकी धारिता है सीटू इसकी धारिता है सीटी इस तीन संधारित्र सीवन सीटू सीटू सीठी इस कपिसिटर जिनकी सीटू सीटू सीठी धारिता के क्या करते हैं charging देते हैं है हमें मानले से प्लस क्यू आवेस दिया इसको जब हमने आवेसित किया एक्स टर्मिनल को बेद दुसरोत से जोड़ा तो प्लस क्यू आवेस इन तीन पार्टों में बच जाएगा हमने माना इस सीवन संधारित पे आवेस की मात्रा क्यूवन सीवन संधारित पे आवेस की मात्रा क्यूटू और सीथिरी संधारित पे आवेस की मात्रा कितनी हो गई Q3 आवेस तीन पार्टों में बढ़ जाएगा Q1, Q2, Q3 और इस Y टर्मिनल को हमने प्रथवी से जोड़ दिया क्या करदीश की हमने आरथिंग इसको हमने प्रथवी से जोड़ दिया करते हैं ठीक हमने जब प्रस्क्यू आवेस दिया तो जब हम इसको प्रस्क्यू आवेस देंगे तो प्रतेक संधारित्र की फर्स्ट प्लेट पर प्रस्क्यू आवेस आजाएगा कितना आ जाएगा प्लस Q आवेस प्रत्यक संधारित्र की फर्स्ट प्लेट पर प्लस Q आवेस और इसके सम्मुख दूसरी प्लेट पर माइनस Q इस पर Q3 आवेस तो इस पर माइनस Q3 अपोजिट चार्ज आ जाएगा टिक अपोजिट चार्ज आ जाएगा और एक्स और प्रतेख संधारित्र प्रतेख संधारित्र का वोल्टेज जो है वो एक समान वोल्टेज वी है कितना है प्रतेक संधारित्र का एक समान voltage V है और आधेस तीन पार्टों में बट गया है तो टोटल आधेस कितना हो जाएगा टोटल चार्ज टोटल चार्ज Q is equal to Q1 प्लस Q2 प्लस Q3 ठीक है Q1 कामान कितना हो जाएगा Q1 is equal to चुकि धारिता C is equal to Q upon V से Q कितना होता है C V Q is equal to C V तो पहले संधारित के लिए Q1 कामान कितना हो जाएगा C1 और voltage सभी का सेम है सभी के लिए विभो कामान सभी प्लेटों पर समान है तो C1 into V Q2 कामान कितना हो जाएगा C2 into V इस संधारित के लिए Q3 कितना हो जाएगा C3 into V यहीं तो और इस पूरे समायोजन का पूरे समायोजन का कि धारिता यदि हम C और voltage हमारा V है और पूरे संधारित की धारिता को यदि हम C माने तो Q को कितना लिख सकते है C into V ठीक है इन सारे मानों को इस समीकरण में रखो तो कितना हो जाएगा C V is equal to C1 V प्लस C2 V प्लस C3 V और इन सभी संधारित से यदि V कामन ले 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 तो C1 प्लस C2 प्लस C3 और इस V से यदि कट जाएगा तो C कितना आ जाएगा C1 प्लस C2 प्लस C3 तो समानतर कर में जुड़े संधारित की तुल्य धारिता C is equal to C1 प्लस C2 प्लस C3 समानतर की तुल्य धारिता का मान अलग अलग संधारितों के योग के बराबर होती है उन संधाजित्रों के अलग-अलग धारिताओं के योग के बराबर की तुल्य धारिता का मान अलग-अलग संधाजित्रों के योग के बराबर होती है तो यह था पैरलेल कंबिनेशन और सीरीज कंबिनेशन यानि combination of capacitors को हमने अच्छे से जाना और इस वीडियो में हमने बात की spherical conductor की तो उम्मीद करते हैं यह सारे topic आपको अच्छे से clear हो गए होंगे तो आज की class को यहीं तक रखते हैं मिलते हैं किसी यहने वीडियो में तब तक पढ़ाई करते रहे हैं Good night झाल